Hello everyone, welcome to my YouTube channel English literature zone. तो आज के वीडियो में हम लोग five point someone जो कि Chetan Bhagat की काफी फेमस नॉवेल है उसके बारे में पढ़ेंगे। तो वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो अगर आप लोग के लिए हेल्पफुल होता है, आपके सिलेबस का है, तो आप लोग वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और कमेंट करके बताना वीडियो आपको कैसा लगा। तो वीडियो जो है ना काफी ईजी लैंग्वेज में होगा और वीडियो में हम सारा कुछ डिस्कस किए हुए हैं। इस मतलब वीडियो को देखने के बाद आपका जो नॉवेल से रिलेटेड जो भी डाउट है, जो भी कुछ है, सारा कुछ क्लियर हो जाएगा। बस ध्यान से देखना, ठीक है। काफी अच्छी स्टोरी है। तो सबसे पहले हम कैरेक्टर स्केच मेंशन किए हुए हैं। कैरेक्टर स्केच में सबसे इंपॉर्टेंट जो कैरेक्टर है वो हरि कुमार का है। तो Hari Kumar is the narrator of the story. Story का जो नैरेटर है ना वो हरि कुमार को भी बताया जाता है, या मेन हीरो प्रोटैगनिस्ट भी हम बोल सकते हैं। He loves Neha Sameer Cherian, तो वह ने-, नेहा समीर चेरियन से प्यार करता है। Who is mister Cherian's daughter, जो कि मिस्टर चेरियन की डॉटर है। He is an average in study, वह स्टडी में एवरेज है, मतलब ना तो बहुत ज्यादा अच्छा है ना बहुत ज्यादा खराब है, तो एवरेज स्टूडेंट है। सीम्स कंफ्यूज और कंफ्यूज प्रतीत होता है। But he keeps all three friends together, लेकिन वह क्या करते हैं, तीनों फ्रेंड्स को एक साथ रखता है। होता है ना कि जोड़े रखना, तो तीनों फ्रेंड्स को जोड़े रखता है। कौन? हरि कुमार। और कौन कौन तीन फ्रेंड, ये जो हम डिस्कस किए हुए हैं, हरि कुमार, रेयान ओब्रॉय, आलोक गुप्ता। तो मेन यही तीनों फ्रेंड की स्टोरी है। तो यही तीनों फ्रेंड को हरी जो है जोड़े रखने का काम करता है। अब आगे है रेयान ओब्रॉय, जो कि second main important character. Rayan Oberoi is son of rich parents. Rayan Oberoi जो है रिच पेरेंट्स, it means जो रेयान के माता पिता हैं काफी रिच हैं। ही हेट्स his parents, वो अपने माता पिता से घृणा करता है। As he feels neglected by them, क्योंकि उसको अनुभव होता है, ऐसा लगता है कि इसको माता पिता के द्वारा इग्नोर किया जाता है, मतलब उतना ज्यादा होता है ना कि एक अटेंशन मिलना, तो इसको अपने माता पिता के द्वारा बहुत ज्यादा अटेंशन नहीं मिला हुआ है, तो इस वजह से ये अपने माता पिता को ज्यादा पसंद नहीं करता। He wants to be innovator, वह इनोवेटर बनना चाहता है। He likes science, उसको साइंस पसंद है। एंड डिस्कवरीज न्यू आइडिया, और नई नई तरह के आइडियाज का खोज करना, ये सब पसंद है। किसको? रेयान को। He is an extremely friendly, बहुत ज्यादा फ्रेंडली है, केयरिंग है, लविंग पर्सन है। He also loves making friend, और उसको फ्रेंड बनाना भी काफी पसंद है रेयान को। अब जो थर्ड इंपॉर्टेंट कैरेक्टर है वो है आलोक गुप्ता। मतलब तीन फ्रेंड की कहानी, तो तीन तो इंपॉर्टेंट कैरेक्टर हो गया। तो Alok belongs to a typical lower Indian middle class family. Alok जो है मिडिल क्लास में भी जो लोअर मिडिल क्लास होता है ना, उस फैमिली से बिलोंग करता है। बर्डन विथ, जो कि लदा हुआ है, लॉट्स ऑफ एक्सेप्टेशन, मतलब ढेर सारा एक्सेप्टेशन किया जा रहा है इससे, और रिस्पॉन्सिबिलिटी, मतलब एक लोअर मिडिल क्लास में होता है कि नॉर्मली बेटी को आईआईटी में पढ़ाने भेजे हैं तो बहुत सारा एक्सेप्टेशन है कि फैमिली की सारी प्रॉब्लम्स को दूर कर देगा, तो यही सारे एक्सेप्टेशन से लदा हुआ है ये Alok. His father is paralysed, उसके पिता जो है विकलांग, and his mother teaches in school as biology teacher, और उनकी माँ जो है आलोक की वो बायोलॉजी टीचर के रूप में स्कूल में पढ़ाती है। He wants to get good GPA. GPA यानी क्या हो जाता है, जीपीए का फुल फॉर्म होता है ग्रेड पॉइंट एवरेज, जो कि रिजल्ट होता है ना at the end of the semester बोल सकते हैं, या at the end of the एक साल का ईयरली रिजल्ट जो होता है, आईआईटी के एंड में जो रिजल्ट आता है, तो वो अच्छा जीपीए लाना चाहता है, अच्छा मार्क्स लाना चाहता है, नॉर्मली हम लोग बोल सकते हैं। So he can get a job, ताकि उसको जॉब मिल सके, एंड सपोर्ट his family, और वो अपने फैमिली को सपोर्ट कर सके जैसे इसकी फैमिली से एक्सेप्ट कर रही है।
अब आगे है fourth man important character Neha Sameer Cherian. तो Neha Sameer Cherian is Mister Cherian's daughter, Mister Cherian's की डॉटर रहती है। She loves her brother a lot, ये अपने भाई से बहुत ज्यादा प्यार करती है, but he is not alive, लेकिन यह अब जीवित नहीं है। मतलब नेहा जो है अपने भाई से बहुत प्यार करती है, उसका भाई जीवित नहीं है। Sameer meets an accident, Sameer it means जो नेहा का भाई है उसका एक्सीडेंट हो गया है ऑन अ रेलवे ट्रैक, किसी रेलवे ट्रैक पे। She falls in love with Hari, और इस नेहा को जो है सबसे इंपॉर्टेंट, सबसे पहला जो कैरेक्टर था हरी, इससे प्यार हो जाता है। अब मिस्टर चेरियन है जिसके बारे में हम बताए थे कि नेहा जिसकी बेटी है, तो Mister Cherian is the head of IIT department. Mister Cherian जो है आईआईटी डिपार्टमेंट के हेड हैं। He is very strict and possessive about his daughter, यह बहुत ज्यादा स्ट्रिक्ट और अपनी डॉटर नेहा को लेकर बहुत ज्यादा पॉजेसिव है, मतलब होता है ना प्रोटेक्टिव, सब कुछ से बचा के रखने की कोशिश करना, तो वैसे है। He imposes his dreams over his son shoulder, वह क्या किया अपना, अपना सपना अपने सन के शोल्डर पे थोपे, कंधे पे। Sameer is his son, Sameer उनका बेटा है। एंड ही कमिट्स सुसाइड, और वह सुसाइड कर लेता है, आत्महत्या कर लेता है, due to the pressure created by him, बस उनके प्रेशर की वजह से, मतलब मिस्टर चेरियन जो समीर के ऊपर प्रेशर बनाए थे उस प्रेशर की वजह से समीर जो है सुसाइड कर लेता है। अब आगे इंपॉर्टेंट कैरेक्टर है mister Veera. Mister Veera, mister Veera works at the laboratory. Mister Veera जो है लेबोरेटरी में काम करते हैं। He hires Ryan to work with him, वह रेयान को हायर करते हैं कि रेयान उनके साथ काम करे इन द लेबोरेटरी, लेबोरेटरी में with just a salary of two thousand rupees, बस टू थाउजेंड रुपीज के सैलरी पर, ठीक है। रेयान जो मतलब आईआईटी में पढ़ रहे हैं और नॉवेल के अंत में क्या होता है ना, वो मतलब टू थाउजेंड की सैलरी पे मिस्टर वीरा के यहाँ काम करने लगता है। अब आगे है Venkat. Venkat is the topper of the class, और वेंकट जो है टॉपर है क्लास का, आईआईटी का, जो जिस क्लास में ये तीनों दोस्त पढ़ते हैं ना, तो उसी का टॉपर है। तो यहाँ पे कैरेक्टर हो गए जो भी इंपॉर्टेंट कैरेक्टर था। स्टोरी समझने के लिए कैरेक्टर को समझना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, और हम ये देखते हैं कि किस तरह से ये नॉवेल जो है ना मूवी थ्री इडियट्स से मिलती है, ठीक है, तो उसकी कैरेक्टर को मैच करते हैं। तो यहाँ पे हम लिखे हुए character related to three idiot, ये आपके एग्जाम में नहीं पूछा जाता है, फिर भी मतलब मूवी थोड़ा बहुत मैच करती है थ्री इडियट से, तो इसलिए हम लोग डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहला जो है हरी का कैरेक्टर है जो हम बताएं इंपॉर्टेंट है। तो हरी जो है, हरी का रोल मूवी में आर माधवन निभाए हुए हैं, जिनका की नाम मूवी में फरहान रहता है। और फिर रेयान ओबरॉय जो नोवेल में है तो उन, उसका कैरेक्टर कौन निभाए हुए हैं, आमिर खान निभाए हुए हैं, जो कि जिसका कि नाम मूवी में रेंचो रहता है। मूवी में ना रेयान ओबरॉय को मेन हीरो दिखाया गया है, लेकिन हम लोग के नॉवेल में हरी को मेन हीरो दिखाया गया है। आलोक गुप्ता जो कि शर्मन जोशी रहते हैं और जिसका कि नाम रहता है मूवी में राजू। नेहा जो कि करीना कपूर रहती है, मूवी में नाम है नेहा का पिया। मिस्टर चेरियन जो कि बोमन ईरानी जिसका रोल निभाए थे और जिसका कि वायरस नाम रहता है, वायरस मतलब कॉलेज वाले स्टूडेंट्स उसका नाम वायरस रखे हुए होते हैं। आगे है वेंकट जो कि मूवी में चतुर नाम से जाना जाता है, ठीक है, काफी ज्यादा टॉपर, पढ़ाई में काफी अच्छा रहता है। तो ये कैरेक्टर हो गया। अब हम लोग देखते हैं कि कहाँ से नोट्स शुरू होगा। तो नोट्स जो है आपका ये इंट्रोडक्शन वाले सेक्शन से शुरू होगा, कि अगर आपको एग्जाम में आता है तो आपको इंट्रोडक्शन वाले सेक्शन से लिखना है।
Five point someone is a novel written by Chetan Bhagat. Five point someone जो नॉवेल है उसको चेतन भगत के द्वारा लिखा गया। It is a debut novel of Chetan Bhagat. Chetan Bhagat का डेब्यू नॉवेल है, मतलब इससे अपने करियर की शुरुआत किए हुए Chetan Bhagat. Set in Indian Institute of Technology Delhi. इसकी सेटिंग जो है नॉवेल की रखी गई है Indian Institute of Technology Delhi में, मतलब आईआईटी दिल्ली में इसकी सेटिंग रखी गई है इन द पीरियड 1991 से 1995 के बीच। थ्रू द नॉवेल, इस नॉवेल के जरिए author describe various faces of IIT life. ढेर सारा आईआईटी लाइफ का मतलब फेस दिखाते हैं, चेहरा दिखाते हैं, पहलू दिखाते हैं कि क्या होता है आईआईटी लाइफ। द एकेडमिक्स, वहां की एकेडमिक्स के बारे में डिस्कस करते हैं, प्रोफेसर्स के बारे में, कैंपस लाइफ कैसी होती है वो बताते हैं, and the rat race of get better grades, और वहां पे जो एक चूहों की दौड़ लगी होती है अच्छा मार्क्स लाने के लिए, उस चीज को भी डिस्क्राइब किए हुए हैं। This novel narrates the story of three IIT graduates. तो यह नॉवेल जो है तीन आईआईटी ग्रेजुएट्स की स्टोरी है, तीन स्टूडेंट्स, तीन फ्रेंड्स बोल सकते हैं, तीन की कहानी है। एंड अबाउट देयर फ्रेंडशिप, और किसके बारे में, उनके फ्रेंडशिप के बारे में, डिफरेंसेस, उनमें जो अलगाव आता है उसके बारे में है, स्टडी के बारे में, एंजॉयमेंट कि वो लोग किस तरह से एंजॉय करते हैं, करियर एम्बिशन मतलब कैसा उनका करियर रहता है, क्या करते हैं, एम्बिशन उनकी क्या महत्वाकांक्षाएं, डिजायर, इच्छा रहती है, पेरेंटल प्रेशर किस तरह से उन पर पेरेंट्स के द्वारा मतलब माता पिता का दबाव रहता है, and peer pressure. Peer pressure क्या होता है ना, जब मतलब बहुत सारे स्टूडेंट एक साथ पढ़ते हैं तो एक स्टूडेंट के साथ भी कंपटीशन वाला होता है ना कि उससे अच्छा करना है, तो किस तरह का पीयर पीयर प्रेशर रहता है वो सारा कुछ डिस्क्राइब किया गया। एंड लव, और लव भी डिस्क्राइब किया गया। इट मीन्स हम लोग बोल सकते हैं नॉर्मली जो कॉलेज लाइफ होता है, तीन दोस्त के इर्द गिर्द कॉलेज लाइफ के सारी चीज को इस नॉवेल में डिस्क्राइब किया गया है। As the subtitle of the novel what not to do at IIT, novel का जो सबटाइटल है वो है what not to do at IIT suggest. इससे हमको क्या समझ में आता है ना कि this is not a book to teach you how to get into IIT. तो यह बुक ऐसी है जो हमको ये नहीं बताती कि कैसे आईआईटी में एडमिशन लेना है, और even how to live in college, और कॉलेज में कैसे रहना है। इनफैक्ट वास्तव में it describes how screwed up things can get, कि कैसे चीजें उलझ जाती है if you don't think straight, कि अगर आप लोग स्ट्रेट नहीं देख सोचते हो, सही तरीके से नहीं सोचते हो, ठीक है। Chetan Bhagat points that, Chetan Bhagat यहाँ पे पॉइंट्स मतलब हम लोग को इशारा करते हुए बताते हैं, getting into IIT is not all that difficult as it is made out to be, कि मतलब आईआईटी में एडमिशन लेना इतना ज्यादा डिफिकल्ट नहीं है जितना ज्यादा बताया गया है। एज ही पुट इट, वो आगे मतलब बोलते हैं, डिस्क्राइब करते हैं, if you can lock yourself in a room with books, कि अगर तुम बुक्स के साथ खुद को रूम में लॉक कर लोगे फॉर टू इयर्स, दो साल के लिए, and throw away the key, और उस चाबी को फेंक दोगे, you can probably make it here, तो कंफर्म है तुम आईआईटी क्रैक कर सकते हो। ये पोइट का कहना है, ऑथर जो है आईआईटी के बारे में यही कहते हैं कि दो साल तो एटलीस्ट मेहनत करनी पड़ेगी अगर आप लोग को आईआईटी में एडमिशन चाहिए तो। ये ऑथर का कहना है। ऐसे तो अगर कोई भी फील्ड अगर सेलेक्ट करते हो तो आपको दो तीन साल आपको क-, मतलब लगातार उस पर देना ही पड़ेगा, पूरी तरह से फोकस्ड हो गए तभी कोई भी फील्ड में आप सक्सेस हो सकते हो।
It was published in 2004, इसको जो पब्लिश करवाया गया 2004 में करवाया गया। And this book was made into two films, और इस बुक पे ना दो मूवी बनी। पहली तो थ्री इडियट जो कि हम अभी कैरेक्टर बताएं, एंड इन हिंदी, हिंदी में जो है मूवी बनी थी वो थ्री इडियट बनी थी, एंड ननबान इन तमिल, और तमिल में जो मूवी बनी थी वो ननबान नाम से बनी थी। अब आगे है अबाउट चेतन भगत, हम लोग अब पढ़ लेते हैं। Chetan Bhagat is an Indian author. Chetan Bhagat जो है एक इंडियन ऑथर है and considered as the youth icon, और यूथ आइकॉन के रूप में भी जाने जाते हैं। Most of his works are based on youth, ज्यादातर जो उनका वर्क है वो यूथ, युवाओं पे फोकस होता है, बेस्ड होता है, and issue based on national development, और ऐसे मुद्दों पे होता है जो नेशनल डेवलपमेंट के बारे पे बेस्ड हो, ठीक है, मतलब राष्ट्र के डेवलपमेंट के बारे में जिसमें बात किया जाए। He is one of the most successful author and his novels awarded as best selling novels. तो one of the most successful author से, और उनकी नॉवेल्स को भी ना मतलब बेस्ट सेलिंग नॉवेल्स माना जाता है, मतलब बहुत ज्यादा बिक्री होती थी जब भी ये कोई नॉवेल्स लिखते थे, पब्लिश करते थे। Chetan Bhagat has introduced some unique trends in Indian English literature. तो इंडियन English literature में एक यूनिक अद्भुत ट्रेंड लाए Chetan Bhagat. He has focused on the interest for the youth, ये क्या किए, युवाओं के इंटरेस्ट पे फोकस किए, and has written about their aspiration, और उनके एस्पिरेशन यानी आकांक्षाओं, उनके डिजायर के बारे में लिखे अपने नॉवेल में। Among his world famous works included, उनके वर्ल्ड फेमस वर्क्स में शामिल है One Night at the Call Centre, The Three Mistakes of My Life, Two States, Half Girlfriend, One Indian Girl. तो ये दोनों पे तो कंफर्म मूवी बन रखी है, टू स्टेट्स पे भी, जो कि ऑलरेडी मतलब काफी अच्छी है मूवी है। हाफ गर्लफ्रेंड पे भी मूवी बन रखी है, हाफ गर्लफ्रेंड भी मूवी है। अब आगे अबाउट टाइटल, टाइटल के बारे में पढ़ लेते हैं। The novel gets its title from the GPA system. Novel को जो टाइटल मिला है ना वो जीपीए सिस्टम से मिला हुआ है। जीपीए सिस्टम क्या, फिर से वही ग्रेड पॉइंट एवरेज जिसके थ्रू हम लोग रिजल्ट का पता करते हैं, वही जीपीए सिस्टम के थ्रू इस नॉवेल का टाइटल मिला है। यूज इन आईआईटी, जिसका कि यूज किया जाता है जीपीए सिस्टम का ही आईआईटी में रिजल्ट के लिए भी यूज किया जाता है। टू रैंक स्टूडेंट, स्टूडेंट्स को रैंक देने के लिए। Students who get five points, student जिनको कि फाइव पॉइंट्स मिलता है आर कंसिडर्ड एवरेज, मतलब five point someone जो है नॉवेल का टाइटल है तो ये, ये दिखाता है कि जिस स्टूडेंट को फाइव पॉइंट्स मिलता है वो एवरेज स्टूडेंट माने जाते हैं। And don't usually get the choice job offers, और मेनली क्या होता है उनको अपने करियर को सेटल करने के लिए अच्छा जॉब ऑफर नहीं मिल पाता है, ठीक है। तो इस पे आधारित है इस नॉवेल का जो टाइटल है। अब analysis of the novel, novel के स्टोरी को देख लेते हैं कि क्या स्टोरी है। The novel start with three friends, novel जो है तीन फ्रेंड्स के साथ स्टार्ट होती है, Hari, Ryan and Alok. Ryan belongs to an affluent family. Affluent family क्या होती है ना, जो मतलब धनी परिवार हो, तो उस फैमिली से रेयान बिलोंग करता है। He is well smart and innovative and daring, काफी स्मार्ट रहता है, मतलब सुंदर भी दिखता है, इनोवेटिव भी रहता है और डेयरिंग साहसी भी रहता है।
Hari belongs to a mediocre family. Hari जो है मेडियोकर इट मीन्स हम लोग बोल सकते हैं साधारण फैमिली से बिलोंग करता है। He suffers from a lack of confidence. Hari के अंदर कॉन्फिडेंस की कमी है। He wants to become an engineer, वह एक इंजीनियर बनना चाहता है and earn a lot of money. Hari जो है बहुत सारा पैसा कमाना चाहता है इंजीनियर बन के। वेयर जबकि जो आलोक है is completely different from him, वो बिल्कुल अलग है। He belongs to a poor family कि आलोक जो है वो गरीब परिवार से बिलोंग करता है। His mother is a biology teacher, ये पहले भी डिस्क्राइब किया ना कि उनकी माँ जो है बायोलॉजी टीचर है and his father is paralysed, और उसके पिता जो है पैरालाइज्ड है। His family has a lot of expectation from him, मतलब जो आलोक की फैमिली को है उस आलोक से बहुत ज्यादा एक्सेप्टेशन है। And Alok doesn't want to disappoint them, और आलोक जो है ये चाहता भी नहीं कि वो अपनी फैमिली को निराश करे। The book brings out the sheer brilliance of IIT students in a very subtle way. तो बुक के जरिए क्या होता है ना, एक sheer it means बोल सकते हैं एक वास्तविक ब्रिलियंस को दिखाया गया आईआईटी स्टूडेंट्स के एक सटल वे में, बहुत ही सुंदर तरीके से। वन प्रोफेसर मेंशन, तो यहाँ से नॉवेल का दृश्य स्टार्ट होता है, शीन, कि एक प्रोफेसर क्या होता है ना, मेंशन मैंने बताता है definition of a machine, machine का डेफिनेशन। इट इज एनीथिंग, वो प्रोफेसर कहता है कि कोई भी ऐसा चीज दैट रिड्यूस ह्यूमन एफर्ट, जो इंसान के एफर्ट को कम करता है। Anything see the world around you, और कोई भी जो चीज तुम हम मतलब ऐसा चीज जो इंसान के एफर्ट को कम करता है, जो तुम अपने वर्ल्ड मतलब इस वर्ल्ड में अपने चारों ओर देखते हो, it is full of machine, तो वो सारा कुछ मशीन है और ये वर्ल्ड मतलब पूरा मशीन से भरा है। ऐसा डेफिनेशन एक प्रोफेसर दे रहा है मशीन का। ए स्टूडेंट रेयान आज, तो रेयान जो हम बताएँ स्टूडेंट है वो पूछता है sir what about a gym machine, तो वो पूछता है सर जिम मशीन के बारे में क्या है, कहना लाइक ए बेंच प्रेस और सम। तो रेयान पूछता है कि सर आपका जिम मतलब ये बेंच प्रेस के बारे में क्या कहना है, बेंच प्रेस तो क्या होता है जिम जाने पे बेंच प्रेस पे हम एक्सरसाइज करने पे क्या होता है कि मतलब एफर्ट तो कम नहीं लगा, यहाँ पे हम लोग का तो एफर्ट ज्यादा लगता है, तो क्या सर इसको हम लोग मशीन कहेंगे? आप तो बोले कि मतलब जो भी चीज इंसान के एफर्ट को कम करती है उसको मशीन कहते हैं। तो इस तरीके का क्वेश्चन रेयान अराइज करता है। That doesn't not reduce human effort, क्योंकि रेयान बोलता है ये तो ह्यूमन के एफर्ट को कम नहीं करता, इनफैक्ट इट इंक्रीजेस इज, या क्या करता है और बढ़ा देता है। The professor does not know how to respond, और इस समय क्या होता है ना, प्रोफेसर नहीं जानते कि अब कैसा जवाब देना है, ठीक है। रेयान मतलब घुमा फिरा के क्वेश्चन पूछ दिया कि सर आप बेंच प्रेस के बारे में क्या कहेंगे, तो यहाँ पे प्रोफेसर को इसको प्रतिक्रिया नहीं देते हैं। People who have studied in IITs, कि जो लोग आईआईटीज में पढ़ रखे हैं, know how students can pose fairly challenging question based on their common sense, कि कैसे स्टूडेंट्स क्या करते हैं ना अपने कॉमन सेंस पे बेस्ड क्वेश्चन पूछ देता है। And without any prior knowledge, और बिना किसी पहले के नॉलेज के, and unsettle teachers in the class, और टीचर्स को अनसेटल कर देता है, अनसेटल इट मीन्स बोल सकते हैं डिस्टर्ब कर देता है कुछ उल्टा पुल्टा क्वेश्चन करके। दिस एग्जाम्पल शोज दैट, इस एग्जाम्पल के जरिए हम लोग को ये पता चलता है that many professor at the IIT, की ढेर सारे जो प्रोफेसर होते हैं आईआईटी में, are totally unequipped. Unequipped it means बहुत ज्यादा स्किल्ड नहीं होते हैं to handle the brilliant student to study this, कि मतलब वो बहुत ज्यादा सारे प्रोफेसर जो होते हैं आईआईटी में, तो वो क्या करते हैं ना, ब्रिलियंट स्टूडेंट को हैंडल नहीं कर पाते, उनके क्वेश्चन को हैंडल नहीं कर पाते जब कोई बहुत ज्यादा तेज स्टूडेंट आ जाता है, मतलब जो क्रिएटिव है वो अंदर से हर चीज के पीछे क्वेश्चन अराइज करे। अब आगे Ryan concludes that, Rehan concludes मतलब निष्कर्ष देता है that the IT system is unfair, IT system unfair है रेहान का कहना है, बिकॉज क्योंकि it suppress talent and individual spirit, या क्या कहते हैं ना, टैलेंट को दबाता है और इंसान की जो इंडिविजुअल स्पिरिट होती है ना, सबके अंदर अलग अलग क्षमता होती है, तो उस चीज को भी दबाता है IT. It extracts the best year of one's life, या क्या करता है, किसी भी इंसान के लाइफ का बेस्ट ईयर ले लेता है from the country's by brightest mind, मतलब जो आईआईटी क्रैक करके गया तो वो कंट्री का ब्राइटेस्ट माइंड है ना, बहुत ज्यादा तेज होगा तभी आईआईटी क्लियर करके आईआईटी कॉलेज में है, तो आईआईटी कॉलेज में क्या होता है कि जो बेस्ट टाइम होता है किसी भी स्टूडेंट का, वो आईआईटी कॉलेज के जरिए वो क्या कर लिया जाता है, निचोड़ लिया जाता है, ले लिया जाता है। इट जजेस स्टूडेंट्स विथ ए ड्रेकोनियन जीपीए सिस्टम, यहाँ पे स्टूडेंट को जज किया जाता है ड्रेकोनियन, इट मीन्स बोल सकते हैं हम लोग एक बेरहम निर्दयी जीपीए सिस्टम के through, that destroy the relationship, जिससे रिलेशनशिप भी खराब होता है। The professor doesn't care for the students, professor जो है स्टूडेंट्स के बारे में नहीं सोचते हैं। IITs have hardly contributed to the country, और आईआईटीज जो स्टूडेंट है इतनी मेहनत करके पढ़ते भी हैं, लेकिन हम लोग को देखने को मिलता है कि आईआईटीज के स्टूडेंट ना बहुत कम कंट्रीब्यूशन अपना योगदान दे पाते हैं देश के लिए, कंट्री के लिए। अब अबाउट कॉलेज लाइफ देख लेते हैं हम लोग। अब अबाउट कॉलेज लाइफ हम लोग देख लेते हैं। इन कॉलेज, कॉलेज में हरी, रेयान, आलोक मीट्स की दोनों तीनों मिलते हैं एंड बिकेम बेस्ट फ्रेंड, और तीनों बेस्ट फ्रेंड बन जाते हैं ऑफ ईच अदर, एक दूसरे के। Alok studies all time, Alok जो है पूरा टाइम पढ़ते रहता है and doesn't compromise on it, और इससे कॉम्प्रोमाइज नहीं करता है। He wants to get a degree with good grades, वह चाहता है उसको अच्छे ग्रेड्स के साथ डिग्री मिले, so that he gets a superb job, ताकि उसको एक अच्छी जॉब मिल पाए, and helps his family get prosperous, और वो अपनी फैमिली को समृद्ध बनाने में हेल्प कर पाए। He can do anything to make his dream true, वह कुछ भी कर सकता था अपने सपने को सच करने के लिए। He does not care about practical knowledge, उसको प्रैक्टिकल नॉलेज से कोई लेना देना नहीं था। मतलब रेयान जो है, जो मतलब इंपॉर्टेंट कैरेक्टर है एक, तो रेयान जो है ना प्रैक्टिकल नॉलेज के पीछे भागता था, लेकिन जो आलोक है जिसको कि मतलब अच्छा मार्क्स चाहिए, उसको प्रैक्टिकल नॉलेज से कोई फर्क नहीं पड़ता, उसको बस अपना मार्क्स अच्छा लाना है रट के किसी तरह से, चाहे उसको कुछ समझ में ना आए ना आए, बस उसको रिजल्ट अच्छा चाहिए, परसेंटेज अच्छा चाहिए। रेयान इज कंप्लीटली कॉन्ट्ररी, तो यहाँ बताया रेयान जो बिल्कुल इसके विपरीत है टू हिम, उससे। He believes in acquiring knowledge, वह बिलीव करता है नॉलेज एक्वायर करने में, understanding about the concept behind everything he studies. और रेयान क्या करता है, हर चीज के पीछे जो कॉन्सेप्ट है ना वो समझने की कोशिश करता है, रटना नहीं चाहता है। जो चीज समझ में ना आए रेयान उस सब चीज को कॉन्सेप्ट के जरिए समझना चाहता है, मतलब छोटी छोटी चीज क्लियर करना चाहता है।
हरी सपोर्ट्स रेयान, हरी जो है रेयान को सपोर्ट करता है for having such a kind approach towards the purpose of acquiring knowledge. Hari जो है रेयान को काफी सपोर्ट करता है कि जिस तरह से रेयान मतलब नॉलेज के प्रति सोचता है कि उसको कॉन्सेप्ट समझना है, रटना नहीं है, तो इस वजह से हरी है रेयान को बहुत ज्यादा पसंद करता है, सपोर्ट करता है। One night they plan to go for a movie. एक रात ये लोग प्लान बनाते हैं कि ये लोग मूवी के लिए जाएंगे, but Alok is bothered about the next day's paper. लेकिन जो है आलोक बॉथर्ड है, मतलब डिस्टर्ब है, क्योंकि अगले दिन इन लोग का पेपर है। बट एट लास्ट, लेकिन अंत में ही ज्वाइंस देम, वह आलोक भी क्या कर लेता है, इन लोग को ज्वाइन कर लेता है। आफ्टर ए फ्यू डेज, अब कुछ दिनों के बाद, when the results come out, जब रिजल्ट आता है, and all of them get very poor marks, तो क्या होता है इन सबको बहुत गंदा मार्क्स आता है तीनों फ्रेंड को। Alok get super angry at Rayan. अब आलोक जो है जिसको कि अच्छा करना है, जो गरीब है, वो रेयान पे बहुत ज्यादा गुस्सा करता है। वो decide to go to movie on the previous day of the exam, कि मतलब रेयान ही प्लान बनाया था मूवी का, तो इस वजह से जो आलोक है रेयान पे बहुत ज्यादा गुस्सा करता है। Finally they decide to study regularly for two three hour every day, और ये लोग एंड में डिसाइड करते हैं कि रिजल्ट अच्छा नहीं हुआ तो आज से हम लोग दो तीन घंटा डेली पढ़ेंगे। अब लव स्टोरी देख लेते हैं, ठीक है। वन मॉर्निंग, एक सुबह, Hari was strolling on the college. Hari क्या करता है ना, स्ट्रोलिंग इट मीन्स होता है ना फालतू का घूमना, तो वो घूम रहा था कॉलेज कैंपस में, एंड मेट नेहा, और नेहा से मिलता है। She was so aesthetic and gorgeous, वो बहुत ज्यादा सुंदर रहती है। Hari falls in love with her, Hari को पहली नजर में ही उससे प्यार हो जाता है। She offers to drop him, वह मतलब हरी को बोलती है कि उसको ड्रॉप कर दे, छोड़ दे, एंड हरी एक्सेप्ट, जो हरी इस चीज को स्वीकार कर लेता है। मतलब क्या होता है ना, वहां पे कैंपस में नेहा जो है ना कार ड्राइविंग सीख रही होती है, तो इस ड्राइविंग के चक्कर में नेहा ना थोड़ा सा मतलब, मतलब एक साइड से गुजार, मतलब गुजरती है नेहा की गाड़ी हरी के, तो नेहा उसको देखने के लिए आती है। मतलब यहाँ पे थोड़ा बड़ा कहानी है बट हम छोटा मेंशन किए हैं। तो नेहा उसको देखने के लिए आती है और उसे पूछती है कि उसको कहीं चोट भी लगी है, तो वो बताता है नहीं, और वो बताती है कि हम यहाँ पे ड्राइविंग सीख रहे हैं, ठीक है। तो उसके बाद इन लोगों में थोड़ा सा बात होता है, तो नेहा फिर बोलती है, उसको ऑफर करती है कि वो उसको छोड़ दे, एंड हरी एक्सेप्टेड, हरी इसको एक्सेप्ट कर लेता है। शी इंट्रोड्यूसेस हरसेल्फ, वह खुद को इंट्रोड्यूस करती है एज नेहा, कि मैं, मैं बताती है कि वह नेहा है, वो इज मिस्टर चेरियन्स डॉटर, जो कि मिस्टर चेरियन की डॉटर है। Mister Cherian is the head of department, और मिस्टर चेरियन जो रहते हैं वहां के डिपार्टमेंट के हेड रहते हैं। वन डे, एक दिन, Rayan gets a piece of good news, Rayan को एक गुड न्यूज मिलता है जो कि पैसा वाला है। He has been credited a hefty amount in his account, कि इसको गुड न्यूज मिलता है कि उसके अकाउंट में एक मोटा पैसा, इट मीन्स बहुत ज्यादा पैसा ट्रांसफर किया गया है, क्योंकि उसके माता पिता पैसे वाले हैं। ही पेज द सेमेस्टर फी, वह क्या करता है, सेमेस्टर का फी पेड करता है, and the rest of the remained money, और बचा हुआ बाकी जो बचा हुआ पैसा है, he spends on buying a new scooter, वह बाकी बचे हुए पैसे से एक स्कूटर खरीद लेता है। Thereafter they do a lot of fun together, उसके बाद ये लोग और भी बहुत ज्यादा मस्ती करते हैं।
Alok could not participate in their every time. हालांकि जो आलोक है बहुत टाइम इन लोग के मस्ती में उन लोग का साथ नहीं देता है, क्योंकि आलोक के ऊपर प्रेशर रहता है कि उसको कुछ अच्छा करना है। अब आगे है आलोक लेफ्ट द ग्रुप, कि किस तरह से आलोक जो है ना उस ग्रुप को छोड़ देता है। Again some months of constant enjoyment, अब जो स्कूटर लेने के बाद ये लोग एंजॉयमेंट कर रहे हैं, तो लगातार एंजॉयमेंट करने के कुछ महीनों बाद द एग्जाम स्टार्ट, फिर से एग्जाम शुरू होता है and again they get poor marks, और फिर से इन लोग को बहुत गंदा मार्क्स आया। Alok was again disappointed with himself, Alok फिर से खुद से डिसअपॉइंट होता है, निराश होता है। This time and he decide to shift himself to Venkat, और डिसाइड करता है कि वह शिफ्ट करेगा, खुद का रूम चेंज करके वेंकट के रूम में चला जाएगा। Venkat was the topper of his class, Venkat जो है क्लास का टॉपर है। Alok getting improve due to his difference from Reyan and Hari, और आलोक में थोड़ा बहुत इंप्रूवमेंट होने भी लगता है रेयान और हरी से दूर होने की वजह से। बट अगेन, लेकिन फिर से one day Alok father get serious, Alok के पिता एक दिन अचानक से बहुत ज्यादा सीरियस हो जाते हैं and was required to be hospitalised, और उनको जरूरी होता है कि जल्दी से जल्दी हॉस्पिटल में भर्ती किया जाए। Reyan and Hari joins Alok and helps him, Reyan और हरी जो कि उसके फ्रेंड थे फिर से मतलब आलोक का साथ देते हैं, हालांकि आलोक इनको लोग को छोड़ के चला गया था, फिर भी यहाँ पे रेयान और हरी अपना फर्ज निभाते हैं, मतलब अपने फ्रेंड की हेल्प करते हैं। To get his father hospitalise, मतलब उसके फादर को हॉस्पिटल पहुंचाते हैं। रेयान नाइस गेस्चर, और यही रेयान का जो नाइस गेस्चर है, अच्छा बिहेवियर है, इम्प्रेस आलोक, फिर से इम्प्रेसेस आलोक, मतलब आलोक जो है इससे इम्प्रेस हो जाता है। And he again join the group, और फिर से ज्वाइन कर लेता है ग्रुप को। नेहा एक्सेप्ट हरी, नेहा कैसे हरी को एक्सेप्ट करती है वो उसके बारे में आप लोग हम लोग पढ़ेंगे। One day Hari meets Neha, एक दिन फिर हरी जो है नेहा से मिलता है इन ए बुक स्टोर। कहाँ मिलता है? बुक स्टोर में, एक मतलब किताब का दुकान रहता है वहां मिलता है। And decided to talk to her, और डिसाइड करता है हरी कि उससे बात करेगा। But she ignores him badly, लेकिन जो नेहा है बुरी तरह से इग्नोर कर रही है हरी को। But as she gets out of the store, लेकिन जैसे ही वो स्टोर से बाहर आती है, शी कॉल्स हरी क्लोजर, वह हरी को पास बुलाती है टू हर अपने, एंड टेल्स हिम, और उसको बताती है about her relationship with the book seller, बताती है बुक सेलर से उसका क्या रिलेशनशिप है। Book seller was her father's old friend, की बताती है कि ये जो बुक सेलर है, दुकानदार है, मेरे पिता का बहुत ज्यादा दोस्त, मतलब बहुत पुराना दोस्त है, इस वजह से हम तुमको इग्नोर कर रहे थे। They move to an ice cream parlour, ये लोग एक आइसक्रीम पार्लर जाते हैं। Where they start a casual talk, जहाँ पे ये नॉर्मली बात करना शुरू करते हैं। Neha tells Hari about her brother, Neha जो है अपने भाई के बारे में हरी को बताती है, समीर के बारे में, who was no more alive, जो कि अब जीवित नहीं है। She starts feeling comfortable with him, और वह कंफर्टेबल फील करने लगती है नेहा किसके साथ? हरी के साथ। नेहा's बर्थडे इज कमिंग, अब नेहा का बर्थडे आने वाला है। Hence Reyan decide to surprise her, और रेयान डिसाइड क्या करते हैं उसको सरप्राइज करने का, ठीक है। On his friend Hari behalf, किसके ओर से? हरी के, मतलब हरी पसंद करता था ना नेहा को, तो रेयान डिसाइड करता है कि वो हरी के ओर से नेहा को सरप्राइज देगा। Alok, Hari and Reyan visits there at night, there it means Neha के घर जाते हैं ये तीनों। When she would be sleeping, जब वो सो रही थी।
Ryan gives a beautiful flower to Neha. Neha को रेयान जो है बहुत सुंदर सा फूल देता है on the behalf of Hari, Hari के तरफ से। नेहा thanks them, Neha उन लोग को धन्यवाद देती है to give her such a great surprise, इस ग्रेट सरप्राइज के लिए कि ये तीनों आए और मतलब गिफ्ट दिए, तो इस वजह से नेहा इन लोग को thank you बोलती है। अब है about semester drop, semester drop के बारे में कैसे इन लोग को मतलब एक सेमेस्टर छूट जाता है उस चीज के बारे में पढ़ेंगे। Fourth semester is near by, अब फोर्थ सेमेस्टर नजदीक है। Hari, Ryan and Alok are also not preparing for it. Hari, Ryan और आलोक जो है तीनों मस्ती कर रहे हैं, मतलब सेमेस्टर की प्रिपरेशन नहीं कर रहे हैं। फाइनली द एग्जाम स्टार्ट, और अंत में एग्जाम स्टार्ट होता है। एंड ऑन द फर्स्ट, और स्टार्टिंग में इट वाज वीवा, सबसे पहले वीवा होती है। वीवा क्या होता है ना, ऑरल एग्जाम होता है, मौखिक कुछ क्वेश्चन किया जाता है, तो वीवा थी सबसे पहले। Hari is not prepared for the viva, Hari जो है वो प्रिपरेशन नहीं किया हुआ था वीवा के लिए। रेयान नोटिसेज हिम, रेयान नोटिस करता है कि they are worrying about viva, कि ये लोग चिंतित हैं वीवा को लेके। ही सजेस्ट हरी, वह हरी को सजेस्ट करता है कि have a small pack of vodka, कि तुम वोडका ले लो, कि हरी टेंशन में है वीवा को लेके, तो ये हरी को सजेस्ट करता है कि तुम थोड़ा सा मतलब ड्रिंक कर लो, टेंशन खत्म हो जाएगा। Hari does the same, Hari same करता है, है बट ड्यूरिंग द वीवा, लेकिन वीवा के दौरान Mister Cherian senses the odour of the alcohol coming from his mouth. Mister जो चेरियन है, जो मतलब स्ट्रिक्ट रहते हैं काफी, जो मेन हेड थे, वो आते हैं और इन लोग के मुंह से ना वीवा, मतलब वीवा के टाइम, ऑरल एग्जाम के टाइम स्मेल आ रहा था अल्कोहल का, तो वो पता चल जाता है। And gives him zero marks in the viva, और वीवा में क्या करते हैं, जीरो मार्क्स दे देते हैं तीनों फ्रेंड को। तीनों फ्रेंड उस टाइम अल्कोहल पी के जाते हैं। When Ryan gets to know about it, और जब रेयान को इस बारे में पता चलता है, he plans to steal the question paper. वो क्या प्लान करता है, क्वेश्चन पेपर चुराने का। हरी मीट्स नेहा, हरी क्या करता है, नेहा से मिलता है। And they get prepared for a duplicate key of Mister Cherian office. तो हरी क्या करता है, नेहा से मिलता है और मतलब एक नकली चाबी बनवाता है ताकि वो क्वेश्चन पेपर निकलवा सके एग्जाम में जो क्वेश्चन पेपर आने वाला है चेरियन के ऑफिस से। बट ड्यूरिंग द थेफ्ट, लेकिन चोरी के दौरान एक गार्ड कैचेस देम, एक गार्ड जो है उन लोग को पकड़ लेता है एंड कॉल्स मिस्टर चेरियन, और वो गार्ड क्या करता है, मिस्टर चेरियन को बुलाता है। While the investigation Ryan tells him, अब जब इन्वेस्टिगेशन चल रही थी तो रेयान उन लोग को बताता है about Neha's involvement in it, कि बताता है कि नेहा भी इस चीज में इन्वॉल्व है। देयर बाय उसके बाद क्या होता है ना, Mister Cherian does not investigate, Mister Cherian आगे अब इन्वेस्टिगेट नहीं करते हैं, but drop them from the fourth semester, लेकिन तीनों को ना फोर्थ सेमेस्टर से ड्रॉप कर देते हैं, मतलब बता देते हैं कि ये तीनों फोर्थ सेमेस्टर का एग्जाम फिर से देंगे, ठीक है, क्योंकि इनको लगता है कि अगर इनकी बेटी इस चीज में इन्वॉल्व है और अगर इस इन्वेस्टिगेशन को कंटिन्यू रखेंगे तो इनकी बेटी के ऊपर भी क्वेश्चन आएगा, तो इस वजह से ये यहाँ पे इन्वेस्टिगेशन कंटिन्यू नहीं रखते हैं, तीनों फ्रेंड को क्या कर देते हैं, वही मतलब निकाल देते हैं फोर्थ सेमेस्टर से कि दोबारा एग्जाम देने के लिए। अब द रियलाइजेशन ऑफ मिस्टेक है, हियरिंग दिस, और ये सुनने के बाद कि उन लोग को मतलब फोर्थ सेमेस्टर से निकाल दिया गया है, ये सुनने के बाद आलोक ट्राई टू सुसाइड, आलोक क्या करता है, सुसाइड करने की कोशिश करता है and jumps from the top floor of the terrace, और टेरेस के छत के सबसे ऊपर वाले फ्लोर से क्या करता है, जंप कर देता है। लकली ही वॉज अलाइव, हालांकि वो जीवित बच जाता है, but maimed with some severe injuries, लेकिन उसका क्या होता है ना, विकलांग हो जाता है, कुछ मतलब खतरनाक इंजरीज आ जाती है, चोट आ जाती है। Ryan and Hari stood by him unless he recovered completely. Ryan और हरी जो है एक सच्चे दोस्त की तरह उन लोग के साथ रहते हैं जब तक वो पूरी तरह ठीक नहीं हो जाते हैं आलोक, क्योंकि आलोक के ऊपर सबसे ज्यादा प्रेशर रहता है ना फैमिली का। ए फ्यू डेज लेटर, अब कुछ दिन बाद Hari Neha meets in a canteen, Hari और नेहा जो है कैंटीन में मिलते हैं। They were talking about Sameer, वे लोग समीर के बारे में बात कर रहे थे, नेहा के भाई समीर के बारे में। Mister Cherian sees them talking about the letter, Mister Cherian उन लोग को देखता है कि ये लोग कोई लेटर के बारे में बात कर रहे हैं। ही थिंक्स दैट, वह सोचता है मिस्टर चेरियन कि it was a love letter, कि यह जो है लव लेटर है। He snatches the letter from Hari's hand, वो क्या करते हैं मिस्टर चेरियन हरी के हाथ से वो लेटर छीन लेते हैं and starts reading the suicide note himself, और उस सुसाइड नोट को, वो लेटर जो क्या था सुसाइड नोट था, उस सुसाइड नोट को खुद से पढ़ना शुरू कर देते हैं। एज ही फिनिशेज इट, जैसे उस लेटर को पढ़ के वो फिनिश करते हैं, he could not resist crying, वह खुद को रोने से नहीं रोक पा रहे हैं। ही देन ऑल्सो रियलाइज, फिर उनको ये भी रियलाइज होता है कि his mistakes of imposing his false expectation of someone who has not interested in fulfilling them, कि उनको अपना मिस्टेक्स यानी गलती रियलाइज होता है कि कैसे वो क्या किया, फॉल्स एक्सेप्टेशन मतलब झूठा, मतलब एक होता है ना कि लाद देना किसी के ऊपर कि कोई इंसान अपने इंटरेस्ट के अकॉर्डिंग कुछ नहीं कर पा रहा है, फिर भी वो अपने बेटे के ऊपर अपना अपनी इच्छा लादनी है, ये चीज रियलाइज होता है मिस्टर चेरियन को। ही अंडरस्टूड, वो समझते हैं that everyone has something special in them, कि यहाँ पे लेटर पढ़ने के बाद उनको लगता है कि हर इंसान के अंदर कुछ ना कुछ स्पेशल होता है, and they should be completely set free to choose, और वो जो इंसान होता है वो मतलब फ्री होता है कि वो क्या चीज चूज करना चाहता है, मतलब उसको क्या बनना है क्या करना है, whatever they wish to become, कि वो जो भी उसको बनना है वही बने। यहाँ पे मिस्टर चेरियन को ये चीज ना अपने बेटे के सुसाइड नोट को पढ़ने के बाद रियलाइज होता है। आफ्टर कॉलेज वॉज ओवर, अब इन सब चीज के बीच क्या होता है, कॉलेज जब खत्म हो जाती है, Alok and Hari get satisfied job, Alok और हरी को तो अच्छा जॉब मिल जाता है, ये लोग किसी तरह मतलब अच्छा ठीक ठाक सा मार्क्स ले आते हैं और इन लोग को जॉब भी मिल जाता है। हाँ। आलोक वाज सो हैप्पी, आलोक बहुत खुश है, that he was finally fulfilling his paralysed father dream, कि फाइनली वो अपना मतलब फैमिली को जो चाहिए वो कर पा रहा है, अपने पिता का सपना पूरा कर पा रहा है। Hari was also earning a lots of money, Hari को भी मतलब बहुत ज्यादा पैसा कमा रहा है हरी भी। बट रेयान, लेकिन जो रेयान है जो कि इनोवेशन पे, न्यू आइडियाज के डिस्कवरी पे फोकस करता था, वो मतलब मार्क्स के पीछे नहीं भागता था, क्या होता है, does not get any job, इसको एक भी जॉब नहीं मिलता है।
Mister Venu, Mister Venu hires him as a lab assistant. Lab assistant के रूप में मिस्टर वेनु उसको हायर कर लेते हैं on a salary of just two thousand rupees per month, कि two thousand rupees per month के सैलरी पे वो वहाँ पे काम कर रहा है, ठीक है। काफी पुरानी स्टोरी है, तो उस टाइम टू थाउजेंड सैलरी भी काफी मतलब थोड़ा बहुत था, बट नोट कि आईआईटी के स्टूडेंट के लिए टू थाउजेंड सैलरी बना हुआ था, ठीक है। तो यहाँ पे ये दिखाया जाता है कि आईआईटी में भी कम मार्क्स लाने वाले को मतलब लाइफ सेटल नहीं हो पाता है और मतलब एक तरह से कैसा संघर्ष होता है आईआईटी में भी, किस तरह का मतलब स्ट्रगल रहता है, वो चीज दिखाया गया है। अब आगे कंक्लूजन है, कंक्लूजन में है दस इस प्रकार five point someone जो है unearth the dark side of our education system, हमारे एजुकेशन सिस्टम के डार्क साइड को दिखाता है। Indian education system emphasises more on cramming more than understanding और कॉन्सेप्ट बिहाइंड द टॉपिक। तो इंडियन एजुकेशन सिस्टम क्या होता है ना कि रिजल्ट पे, मार्क्स पे ज्यादा फोकस करता है, बिना ये, ये नहीं कि कॉन्सेप्ट क्या है उस टॉपिक के पीछे, अंडरस्टैंडिंग पे फोकस नहीं करता। तो ये चीज हम लोग को दिखाया गया है इस नॉवेल के थ्रू, ठीक है। अल्दाव हालांकि there are plenty of good things about the Indian education, हालांकि बहुत सारी अच्छी चीजें भी है इंडियन एजुकेशन सिस्टम में। To nonetheless it also has some major faults, और बहरहाल मतलब बहुत सारी अच्छी चीजें भी है, लेकिन साथ ही साथ इसमें क्या है ना कुछ मेजर फॉल्ट्स भी है, प्रॉब्लम्स भी है। The story of this novels, इस नॉवेल की जो स्टोरी है deals with the fear and insecurities of the students, students के डर को, इनसिक्योरिटी को दिखाती है। द ऑथर Chetan Bhagat, जो ऑथर है Chetan Bhagat himself is the victim of this type of system, वो खुद भी विक्टिम रहते हैं इस सिस्टम के, क्योंकि वो भी आईआईटी के स्टूडेंट थे चेतन भगत भी, तो वो मतलब खुद इस सिस्टम के विक्टिम, विक्टिम रहते हैं Chetan Bhagat. So he has tried to bring into the limelight the major issue, इसलिए वो कोशिश करते हैं कि लाइमलाइट इट मीन्स प्रकाश डालना उन मेजर इश्यूज पे, मेजर मेन मुद्दों पे रिलेटेड टू द यूथ, जो कि युवाओं से रिलेटेड है, ठीक है। एंड हिज प्राइम नोशन, और उनका जो मेन मुख्य नोशन है, इरादा है विथ रिगार्ड टू एजुकेशन, कि एजुकेशन से रिलेटेड जो मेन मुद्दे हैं ना, मेजर इश्यू है, उसको लाइमलाइट में लाना, उस पर प्रकाश डालना। तो यहाँ पे जो है नोट्स खत्म होता है। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा, आपके सिलेबस का है, तो आप लोग वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और कमेंट करके बताना वीडियो आपको कैसा लगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ।